स्टूडेंट्स, ये आपका आज साइंस का जो पेपर हुआ था 9th क्लास का morning shift का है, तो ये इस तरह से आ जाएगा आपका पेपर। तो इसमें मैं आपको कुछ सॉल्व करवा रहा हूँ इस क्वेश्चंस को। और पिछली बार जो एसएसटी के मैंने सॉल्व करवाए थे morning shift का, तो इवनिंग शिफ्ट में 12 से 15 क्वेश्चन सेम आए थे, थोड़ा बहुत उनमें चेंजिंग था बट उनके आंसर सेम थे। तो इसमें आप लोग देख लीजिए, और जो, जो पेपर इवनिंग में जो बच्चे दे रहे हैं वो इसकी अच्छी तरह से तैयारी कर लें। तो पेपर देखिए इसी तरह आ जाएगा। फर्स्ट ये फ्रंट पेज है आपका, फ्रंट पेज में आप लोगों का इसी तरह आ जाएगा ये, इस तरह से आप लोगों का पेपर होगा ये। तो फ्रंट पेज ये है। तो इसके बाद हमारे जो क्वेश्चंस आते हैं वो हमारे क्वेश्चंस हैं। फर्स्ट क्वेश्चंस हमारा है कि ठोस अवस्था, यानी कि दे रखा ठोस अवस्था का द्रव्य अवस्था में बिना परिवर्तन किए हुए गैस अवस्था में बदलने की प्रक्रिया क्या कहलाती है। तो इसका आंसर हो गया ऊर्ध्वपातन, सी आंसर इसका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कौन सा गैस का गुण नहीं है। तो इसमें से आप लोगों का जो आंसर है वो सेकंड का है डी, बहने की क्षमता, क्योंकि गैस बहते नहीं है। और तीसरा क्वेश्चन दे रखा है निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन है। तो तीसरे का जो आंसर आएगा लकड़ी का जलना, ये एक रासायनिक परिवर्तन कौन सा है पूछा है, तो ये रासायनिक परिवर्तन है आपका। चौथा क्वेश्चन है आपका कि ये दे रखा है फोर्थ क्वेश्चन आपको कि कैल्शियम फास्फेट का रासायनिक सूत्र क्या है। तो कैल्शियम फास्फेट का रासायनिक सूत्र आपका ये आंसर इसका आ जाएगा D. Next question number five है, फाइव का आपका आंसर जो है वो है, ये आ जाएगा आपका बी। नेक्स्ट क्वेश्चन है सिक्स, सिक्स का आंसर आपका आ जाएगा बी। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर है आपका सेवन, सेवन का जो आंसर आएगा वो सेवन का आंसर है आपका सी। तो जिस तरह से हिंदी मीडियम में मैंने ए बी सी जो लगवाए हैं इनके आंसर, इंग्लिश मीडियम में भी सेम ही वही आंसर है इनके, यानी कि पहले का आपका आ जाएगा सी, दूसरे का आपका आ जाएगा डी, तीसरे का आ जाएगा आपका ए, और चौथे का जो आंसर है वह आपका चौथे का आंसर है डी, चौथे का आंसर भी आपका डी है ये, और पांचवे का आंसर आपका आ जाएगा बी, छठे का आंसर आपका है ये बी, छठे का आंसर बी हो जाएगा। और सातवां क्वेश्चन है, सातवें क्वेश्चन का आंसर आपका है ये सी। तो इसी तरह हम नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर एट है। एट का जो पहले का आंसर है, देखिए एट क्वेश्चन है, पहले का आंसर जो है वो आपका सी आ जाएगा। नाइन्थ क्वेश्चन है, इसका पहले, इसका आंसर है आपका डी। और टेंथ क्वेश्चन है, टेंथ क्वेश्चन का आंसर जो आपका है ए, टेंथ क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो होगा आपका ए। इलेवन क्वेश्चन है, इलेवन क्वेश्चन का आंसर है ए। और ट्वेल्व क्वेश्चन है, ट्वेल्व क्वेश्चन का आंसर आपका है बी, यानी कि इसका आंसर क्या आ जाएगा आपका बी आ जाएगा। थर्टीन क्वेश्चन है, थर्टीन क्वेश्चन का आंसर जो आपका है वह है आपका बी। तो फोर्टीन क्वेश्चन है, फोर्टीन क्वेश्चन का जो आंसर है आपका, फोर्टीन क्वेश्चन का आंसर आपका आ जाएगा ये सी।
इसी तरह इंग्लिश के भी जो है वो इंग्लिश मीडियम में भी हैं, इन्हीं के सेम। तो जो क्वेश्चन फोर्टीन का हिंदी में मैं बताया है वही इंग्लिश में भी होगा। तो देखिए एट्थ क्वेश्चन इंग्लिश मीडियम का क्या आंसर होगा, एट्थ का होगा आपका सी। नाइन्थ क्वेश्चन जो है नाइन्थ का आंसर होगा डी। टेंथ क्वेश्चन है, टेंथ क्वेश्चन का आंसर जो होगा वो होगा ए, यानी कि ए आ जाएगा आपका। अब उसके बाद हमारा इलेवेंथ क्वेश्चन है, इलेवेंथ क्वेश्चन का जो आंसर है वो आपका आ जाएगा, इलेवेंथ क्वेश्चन का आंसर होगा आपका ए, टू सॉरी ए ये इलेवेंथ क्वेश्चन का। ट्वेल्थ क्वेश्चन का आंसर आ जाएगा आपका बी। और थर्टीन क्वेश्चन का आंसर जो है आपका आ जाएगा, थर्टीन क्वेश्चन का आंसर है आपका बी। और फोर्टीन क्वेश्चन है, फोर्टीन क्वेश्चन का आंसर आपका सी है। तो इसी तरह ये आपका फिफ्टींथ क्वेश्चन है, फिफ्टींथ क्वेश्चन का आंसर आपका आ जाएगा सी। सिक्सटीन क्वेश्चन है, सिक्सटीन क्वेश्चन का आंसर जो आपका आ जाएगा ये है आपका डी। उसके बाद असर्शन रीजन है, असर्शन रीजन्स में आप लोगों को दे रखे हैं ये सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन और ट्वेंटी। तो इन सब का आंसर जो है सेवनटीन का आंसर आपका आ जाएगा ए, और एटीन क्वेश्चंस का आंसर है आपका सी, नाइनटीन क्वेश्चंस का आंसर है आपका ए, और ट्वेंटी क्वेश्चंस इसका आंसर है आपका सी। इसी तरह इंग्लिश मीडियम में भी क्वेश्चंस हैं। इंग्लिश मीडियम में फिफ्टींथ का आंसर देखिए, फिफ्टींथ क्वेश्चन दे रखा है आपको, फिफ्टींथ का आंसर होगा आपका सी। सिक्सटीन क्वेश्चन है, सिक्सटीन क्वेश्चन का आंसर आपका आ जाएगा डी। से, उसके बाद है ये आपके सेवनटीन, एटीन, नाइनटीन और ट्वेंटी, ये असर्शन रीजन है। तो इसके आंसर देखिए क्या होंगे। तो सेवनटीन्थ का जो आंसर होगा, सेवनटीन्थ का आंसर आपका आ जाएगा ए, एटीन्थ क्वेश्चन का आंसर आपका सी आ जाएगा, नाइनटीन्थ क्वेश्चन का आंसर आपका आ जाएगा ए, और ट्वेंटी क्वेश्चन का आंसर आपका आ जाएगा सी। ये तो आपके एमसीक्यू और असर्शन रीजन्स थे। बाकी जो क्वेश्चंस आपके आए हुए हैं, ये क्वेश्चन इस तरह से दिए हुए हैं, इसके इसके सॉल्यूशंस नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं दे दूंगा। तो आप इनको ध्यान दीजिए और इनकी तैयारी कीजिए, क्योंकि जो कल इवनिंग शिफ्ट वाले हैं उनके लिए इनमें से कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं, तो आप ध्यान से इन्हें, इनकी प्रैक्टिस करेंगे तो आपके लिए फ़ायदेमंद होगा। बाकी इसके आंसर मैं आप लोगों को जो है आज ही इसकी जो है वीडियो बना के आपको नेक्स्ट वीडियो में दे दूंगा।
तो देख लीजिए क्वेश्चंस, सारे क्वेश्चन है। ट्वेंटी वन क्वेश्चन यहाँ से स्टार्ट है आपका, ट्वेंटी वन क्वेश्चन इस तरह से आएगा आपका। फिर आगे के जो क्वेश्चंस हैं वो इसी तरह दिए हुए हैं, तो आप स्क्रीनशॉट लेकर के इन्हें जो है वो देख लीजिए। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस हैं और कल ये एग्ज़ाम्स में आ सकते हैं। हालांकि पेपर कोई ज़्यादा मुश्किल नहीं दिया था, ये इजी पेपर था आपका। आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, इसमें सारे क्वेश्चंस मैं आपको एक एक करके दिखा रहा हूँ। आप इनका स्क्रीनशॉट ले लीजिए और स्क्रीनशॉट लेने के बाद आप इनकी प्रैक्टिस कीजिए और चांसेस हैं कि इसमें से बहुत से क्वेश्चंस आपके आ सकते हैं। और जिस तरह मैंने बताया था आपको कि एसएसटी में बहुत से क्वेश्चन आए थे, तो इसमें भी आ सकते हैं आपके। तो ये क्वेश्चंस हैं। नेक्स्ट देखिए, इसका क्वेश्चंस ये हैं, ये दिया हुआ है आपका क्वेश्चंस। सारे क्वेश्चंस आपको वन बाय वन में आपको शो कर रहा हूँ इसमें। नेक्स्ट देखिए, इसमें ये हिंदी मीडियम में दिया हुआ है। Question number thirty six, thirty seven, इस तरह से ये जो आएंगे आपके थर्टी सेवन आपके पास आ जाते हैं। ये खंड ड है, इसके अंदर ये है जो है वो केस स्टडीज़, यानी कि M C Q case studies होते हैं, ये आएंगे आपके पास। तो नेक्स्ट इसके इंग्लिश मीडियम में क्वेश्चन दे रहा हूँ आप लोगों को। इंग्लिश मीडियम में भी ये क्वेश्चन इस तरह से आ जाएंगे आपके। तो देख लीजिए सभी, आप इसकी प्रैक्टिस कर लेना ज़रूर, और प्रैक्टिस करोगे तो आपको फ़ायदा है इससे। नेक्स्ट ये हिंदी मीडियम का ये लास्ट पेज है आपका। Twenty nine thirty nine question आपके टोटल आएंगे, तो इनको देख लेना आप अच्छी तरह। नेक्स्ट इंग्लिश मीडियम का है आपका। तो इनके आंसर्स जो है मैं आप लोगों को जल्दी ही भेज दूंगा और आज ही आपको वीडियो बना के इसके आंसर दे दूंगा आपको, आप इनकी तैयारी कर लेना।